नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने सैमसन जेवान एस डिवाइस पर अपना जो एप लोग का यहाँ पर प्रॉब्लिम उसको आप कैसे सॉल्फ कर सकते हैं अगर आपका जो एप लोग के काम नहीं कर रहा है आपके डिवाइस में तो आज के इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा जरूर देखेगा मैं आपको शो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो के सारा अंतक बने रही है साथ अगर अपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ओनलाइन पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा चले दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे आप डाउनलोड नहीं करते हैं प्लेश्टोर से तो दोस्तों आपको यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकते हैं क्योंकि जो सैमसंग के दिवाइस होते हैं उसमें दोस्तों एप लोग का फ्यूचर नहीं आते हैं ठीक है बैसिकली ज्यादा तर मोबाइल पे आपको नहीं मिलेगा ठीक है तो अगर एप लोग यहाँ पे काम नहीं करते तो आप सिंफिली प्लेश्टोर में जाए उसके बाद यहाँ पर टाइप करें सैमसंग एप लोग तो एप लोग के अंदर पे जाए एप लोग पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यह आप्लिकेशन करोगे अब दोस्तों इस application के true अपने एप और लोग कीजिए ठीक है और दोस्तों बिल्कुल परफेक्ट लिया आपका जो एप से वह यहाँ पे लोट हो जाएगा और दोस्तों अच्छे से काम भी करते ठीक है मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा सबसे पहले आपको पीन और यहाँ पर दोस्तों आप सिंपली जाएए और कोई भी एपस के जो बटन है उसको इनेवल कर दीजिए और दोस्तों प्लस आइकन पर दुबारा से क्लिक करें ओके करना है यहाँ और कुछ परमिशन जो है उनको आपको अलाव करना है ठीक है तो इस परमिशन को यहाँ पर अलाव करें एंडेंट दुबारा से दोस्तों आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और ओके कर देना है ठीक है तो अभी यहाँ पर आपको दुबारा से करना होगा और यह एपलों का जो सेटिंग है उसको भी अलाव कर देना है जैसे लाओगा सेटिंग कॉम्प्लीट और आपका जो एपल है वो लॉक्ट हो जाएगा ठीक है मैंने दोस्तों माई अर्टेल एप उसको लॉक्ट किया है तो आए एक बार चेक करके देखते हैं कि ऐ आउगे तो यहांपर अभी तक दोस्तों एक यह सेट करना होगा conveniently का तो दुबारा से हम एपप़्ो कोपेंड करेंगे 나올 प्रियाए दोस्तों ऐसा की होते है क्योंकि हमारा जो परमिशन होते उसके आप देना होता है ठीक है तब जाके काम करते हैं ओके तो यह सेटिंग यहाँ पर रह गया था तो इसको ऊके करना है ठीक है एप्यर ओन टॉप तो इसको भी अलव कर दे नहीं और ओके करना है अब दोस्टों यहाँ पर आप देख सकते अलव एप लोग टू एक्सस फोटोज अध file on new device ठीक है तो यह सबसे main setting था तो इसको allow नहीं किया है तो अभी allow कर दीजिए allow करने के बाद bake करके दुबारा से हम check करते और दोस्तों अभी app log apply हो चुका है ठीक है तो यहाँ पर काम कर गया है और problem दोस्तों हमारा जो है वो भी solve हो चुका है तो आपको सही application यहाँ पर select करना बहुत ही जरूरी है and then आपका problem बिल्कुर fix हो जाएगा ठीक है अगर आपके mobile पे by any chance मिल जाते है एप लोग का default future अगर वो काम नहीं करते तो आप सोफिर को अपडेट कर लीजिए उसके बार वो setting काम कर जाएगा ठीक है तो इस